स्टूडन्स कैसे आप सब लास्ट टाइम हमने देखा था method of inspection क्या है ठीक है आज हम एक और method करने जा रहे हैं that is substitution method ठीक है substitution method से आप कैसे किसी function को integrate करोगे और कब ये apply होगा आज हम discuss करेंगे देखे इस method को समझने के लिए मैं आपको दो results बताऊंगा बहुत important results है ठीक है इनको आपने याद रखना है और procedure भी याद रखना है कैसे मैं इन results में मतलब कैसे मैं इन results को prove करूँगा ऐसे ही आपको questions फिर करने है देखे पहला result है suppose कीजिए आपके पास कोई function है say f of x यह मैंने एक function ली इसका integral आपको देखना है लेकिन जो ये function है इसका कुछ power है say n एन मैंने इसका power लिया और इंटी मतलब ये integrand है और इसी में ये जो f x है इसका derivative multiplication में है average x यानि इस form का कोई question आपके सामने है ठीक है मैं दो results ऐसे बताओंगा पहले ये वाला result देखे आप और observe कीजिए इसमें क्या क्या है function है इसका कुछ power n है और multiple में इस function का derivative है इस type का question अगर आपके सामने होगा तो क्या करेंगे और कैसे आप substitution method यूज करते हो ये आप देखोगे देखे जो इस function है f of x ये मैं put करूंगा suppose t के बराबर f of x ये मैंने t के बराबर रखा ठीक है ऐसी आपको भी करना है अब f of x मैंने t के बराबर किया यानि सबस्टूट किया अब यहाँ पे next step आपका रहेगा इसको आप differentiate करोगे मैंने ये चीज t के बराबर रखी जो आपने put किया इसको अब आप differentiate करोगे with respect x differentiate with respect x क्या मिलेगा ab dash x is equal to dt by dx है के नहीं ab dash का मतलब इसकी differentiation या लिखो d f of x by dx अब dx को यहां लेके आओ you'll get ab dash x dx is equal to dt ये suppose कर लो integral i है और ये first है time being ये first है ये मैंने first रखा अब आप देखे ab dash x dx किसके बराबर dt के बराबर और f x के बादले मुझे क्या करना है t substitute करना है यानि अगर मैंने f of x t के बराबर रखा ये सारी function जो ये integrand है सारा ये आपको convert करना है in terms of t जो अपने नया variable आया t अब आप देखे first से क्या मिलेगा i is equal to integral f of x के बदले क्या है t power में क्या है n into ये इसके बदले क्या है average x dx के बदले d t तो यहां पे लिखेंगे d t अब आप देखे substitution का फाइदा क्या रहा ये इतना बड़ा question जो है ये आपने reduce किया इस form में क्या किया पहले आपने observe कि f of x का power कुछ है और इसका derivative साथ में है जब आपने f of x t के बराबर रखा फिर differentiate किया तो ये मिला अब इसकी differentiation आपको पता है क्योंकि ये loving integral है ठीक है x power n last time मैंने बताया था integration of x raise power n की क्या है power plus 1 divided by n plus 1 और plus c constant of integration तो ये ही मैंने किया तो इतना जो बड़ा question है ये आपने simple form में लाया standard form में या कहे loving form में तो ये substitution का फाइदा है इसलिए मैंने substitution की ठीक है तो देखे power plus 1 divided by n plus 1 plus c अब t का value वापस दीजे t क्या था f of x f of x power में n plus 1 divide में क्या है n plus 1 और plus c तो देखे आप जो आपके पास question था ये किसके बराबर है f of x power n plus 1 n plus 1 n plus 1 plus c अब ये result आगे आप direct भी use कर सकते हो ठीक है लेकिन अगर question में mention है आप substitution करो फिर ये procedure आपको करना पड़ेगा ठीक है और power में n था आप क्या करोगे n plus 1 और divide में n plus 1 plus constant of integration ये directly आप question में use कर सकते हो ठीक है मैं एक example देता हूँ directly कैसे करोगे और इस procedure से कैसे आप ये result ये use करोगे देखे यहाँ पे देते हैं देखे मैं एक example से आपको ये समझाओंगा अब suppose कीज़े आपके सामने integral है i z equal to integral sin x raise power से 4 और यहाँ पे cos x dx है तो कैसे करोगे आप पहले इस चीज़ को देखे और इस result को इसके साथ compare कीज़े f of x raise power n into f dash x dx f x power something ये मान के चलिए आपका f x है और ये power n है multiple में f dash x dx multiple में इसका derivative f dash x dx अगर ऐसा question आपके सामने आएगा तो आप क्या करोगे आप जो फंक्शन है ये put करोगे से t के बराबर sin x is equal to t अब इसको differentiate कीजे you will get cos x is equal to dt by dx dx को यहां लेके आओ cos x dx is equal to dt अब मैं first में put करोंगा यानि इसमें आप ये put कीजे i क्या मिलेगा integral sin x के बदले t है power में 4 cos x dx के बदले dt अब इसकी integration आपको पता है x raise power n ठीक है वो apply कीजे power plus 1 divided by n plus 1 plus c अब t का value वापस substitute कीजे t क्या था sin x power क्या है n plus 1 divided by n plus 1 plus c ये इसका answer है ठीक है तो ये आपने substitution method से किया जो procedure मैंने यहां पे किया directly कैसे करोगे देखे आपके सामने है integral sin x to the power 4 cos x dx आपने ये चीज़ उब्जर्व की कि इसमें function है power है और साथ में multiple में इसका derivative है अब directly आप क्या करोगे जो ये function है इसका जो power है इसको plus 1 करना है sin x 4 plus 1 divided by 4 plus 1 plus c directly तो इसका मतलब ये क्या हैगा sin x power में 5 divided by 5 plus c ठीक है यहाँ n आपका 4 था ये मैं 4 plus 1 रखता हूँ ये आपका 4 है या नहीं ये बनेगा आपका 5 और ये भी आपका 5 बनेगा ठीक है n यहाँ पे 4 था तो देखे जो यहाँ पे answer है वही यहाँ पे है ठीक है तो directly भी आप ये result ये यूज कर सकते हो ये पहला result है जो आप याद रखोगे अगर इस form का कोई भी question है तो substitution क्या करोगे आप function को put करोगे t के बराबर उसको differentiate करोगे और फिर ये procedure करोगे ठीक है लेकिन एक चीज़ का खया रखना आप अब उसी function को put करोगे t के बराबर जिसका derivative dx के साथ है ठीक है भी ये point याद रखना आगे मैं एक example दूँगा वहाँ पे आपको पता चलेगा मैंने ये point क्यों बोला आप function t के बराबर रखते हो लेकिन वहाँ पे कभी दो functions होंगी question में दो functions होंगी आप वहाँ सोचोगे मैं इस function को t के बराबर रखूं कि इस function को t के बराबर रखूं वहाँ पे आपको सोचना है जिसका derivative dx के साथ है जिसका derivative dx के साथ है उसी function को output करोगे t के बराबर ठीक है ये आगे हम देखेंगे हलाल मैं दूसरा रिजल्ट दिखाता हूँ देखे सेकेंड रिजल्ट क्या है आपके पास से f-x by f-x dx है इस चीज़ का integral आपको निकालना है कल अगर इस type का question होगा आपके सामने तो आपका approach क्या रहेगा देखे आपने देखा f of x है और इसकी differentiation है साथ में ठीक है differentiation numerator में है fx denominator में है यह किसके बराबर है और क्या आपका approach रहेगा सबसे पहले आप put करोगे किसका derivative dx के साथ है fx का fx को मैं put करूँगा t के बराबर तो put कीज़े f of x is equal to t के बराबर अब मैं इसको differentiate करूँगा you'll get f dash x is equal to dt by dx इसको यहां लेके आए f dash x dx is equal to dt ठीक है अब देखें f dash x dx f dash x dx किसके बराबर dt के बराबर यह मैं इसमें वापस पलग करता हूँ सबोज कीज़े यह integral i था therefore i किसके बराबर आएगा ab dash x dx के बदले dt divided by fx के बदले t ठीक है तो यह आपने reduce किया इस form में अब इसकी integration आपको पता है यह basic form है sit and dot form मैं इस चीज़ को one by t लिख सकता हूँ और dt वो यहां पे रखेंगे कोई problem no अब इसका integral आपको पता है किसको आपने differentiate किया one by t निकला यह result आपको पता है one by x dx one by x किस चीज़ की differentiation है log x की तो इसका मतलब यहां पे क्या आएगा log t plus c यहां पे हम mod रखेंगे ठीक है अब t का value वापस log t क्या था f of x और plus c तो यह इसका answer है इसका मतलब अगर इस type का कोई question है कि denominator में function है numerator में इसका derivative है तो आप directly function put करोगे t के बराबर इसको differentiate करोगे and you will get the answer ठीक है यह directly आप लिखोगे कि ab dash x by fx की integration क्या है log of fx plus c ठीक है तो यह result भी आप याद रखना मैं इस पर अब एक example आपको देता हूँ suppose कीजे आपको integral निकालना है 10x का ठीक है क्या करेंगे इसमें मैं 10x को sin x बे cos x लिख सकता हूँ है ना अब आप देखे cos की differentiation numerator में है sin x अब minus plus है वो adjust करेंगे अगर कौन अस्टार्ड भी होता वो तो simple है वो आप adjust कर सकते हो लेकिन function है function present है वहाँ पर cos x की differentiation minus sign है minus हम adjust करेंगे लेकिन sign present है और साथ में dx है तो dx के साथ sin x है अब मैं put करूंगा cos x को अब कोई student सूचता sin x को ही put करेंगे t के बराबर लेकिन उसकी sin x की differentiation क्या आएगी फिर cos x cos x dx के साथ नहीं है तो ये substitution नहीं चलेगी ठीक है इससे आपका answer नहीं आएगा तो आपको पहली ही अब सोचना है कि किस चीज़ को आप t के बराबर रखोगे जिसका derivative dx के साथ है तो put करेंगे cos x t के बराबर ये suppose कीज़े first है अब इसकी differentiation बताएए minus sin x is equal to dt by dx dx को यहां लेके आए minus sin x dx is equal to dt अब यहां question में आपके पास सिर्फ sin x dx है ये minus नहीं है इसको यहां नीचे लाएए you will get sin x dx is equal to minus dt minus 1 नीचे जाएगा वो minus dt बनेगा अब इसका value में first में substitute करूँगा therefore first becomes ये suppose की ये i है integral i is equal to sin x dx के बदले क्या है minus dt divided by cos x के बदले हमने t लिखा तो इसका मतलब इस minus को बाहर लाएए you will get 1 by t dt या कहिए minus 1 by t इसकी integration क्या है log तो यहां पे लिखेंगे log of t plus c log of t का value क्या था cos x plus c ये इसका answer है ठीक है perfect है तो अभी तक हमने दो results किये ठीक अब मैं कुछ remarks आपको बताता हूँ आपको पता चलेगा कि कैसे आपको different type of questions में substitution करनी है और क्या क्या आपके सामने आएगा देखें हमें पता है integration of x raised power n dx किसके बराबर है x n प्लस 1 divided by n प्लस 1 प्लस c यह हमें पता है अब x के बदले अगर कोई linear expression है मतलब ax प्लस b इसका power n है dx इसके integration अगर निकालने होगी तो कैसे निकालोगे ठीक है यह result भी आप directly फिर याद रख सकते हो लेकिन इसकी integration कैसे आप निकालोगे with the help of substitution वो मैं आपको दिखाऊंगा देखें जो यह linear expression है यह मैं put करूंगा t के बराबर तो क्या हैगा put कीजे ax प्लस b is equal to t के बराबर अब जब आप put करते हो तो इसको differentiate करना है इसको differentiate कीजे ax की differentiation ax की 1 constant separate है इसकी differentiation 0 is equal to t की बनेगी dt by dx इसको यहाँ लेके आए adx is equal to dt यहाँ पे dx के साथ a है no तो a को यहाँ नीचे लाए you will get dx is equal to 1 by a dt ठीक है अब यह दो चीजे इसमें put कीजे therefore first किसके बराबर आएगा you will get integral ax plus b के बदले t power n dx के बदले क्या है 1 by a dt clear 1 by a constant बाहर लाइए 1 by a integral t power n dt अब इसकी integration आपको पता है ज़रा बताएए रहे आप कैसे बताओगे यहां कोई नहीं है यहां बस camera है और मैं हूँ यह मुझे टुकुर टुकुर देख रहा है और यह मेरा बंदा बैठा है इदर यह भी आसरा है 1 by a इसकी integration क्या है t n plus 1 divided by n plus 1 प्लस c ठीक है अब देखे 1 by a t क्या है t आपका a x प्लस b है पावर n प्लस 1 divide n प्लस 1 प्लस c तो यह आपने देखा कि इसकी integration क्या है और कैसे आपने इसकी integration निकाली with the help of substitution तो क्या आपने याद रखा आपके पास standard result था integral fx power something dx fx यह है लेकिन कल अगर इस x के बदले कोई linear expression है say a x प्लस b उस वक्त आपका approach क्या रहेगा जह linear expression है function in expression a x प्लस b इस a x प्लस b को आप t के बराबर रखोगे और यह procedure एपलाई करोगे ठीक है आगे और भी कुछ examples करेंगे फिलाल यह result आप याद रखना कैसे इसकी integration directly आप निकालोगे a x प्लस b raise power n की क्या integration है power plus 1 divided by n plus 1 और denominator में इसकी differentiation आती है वो a है और प्लस c रखे clear है देखे हमें पता है 1 by x की क्या integration है log x है ना अब x के बदले अगर a x प्लस b होगा इसकी क्या integration आएगी procedure यह है हम इस expression को t के बराबर रखते हैं put a x प्लस b is equal to t अब इसको differentiate कीजे again you will get a x की 1 b की 0 t की dt by dx dx को यहां लेके आए a dx is equal to dt a को नीचे dx is equal to dt by a ठीक है अब यह चीज़े इसमें put कीजे देखे क्या हता है integral 1 by x प्लस b के बदले t और साथ में dt ठीक है बताएए इसकी integration log t plus c t का अपना value वापस दीजे t है आपका x प्लस b ठीक है plus c देखे dx के बदले क्या था dt by a तो यहां पर dt by a आएगा तो a 1 by इसको यहां मैं रखता हूँ 1 by a ठीक है तो यह इसकी integration आएगी ओके यहां मैं बदर के आएग्गा है ए